एक बार की बात है, पहाड़ियों और हरी भरी हरियाली के बीच बसे एक अनोखे छोटे से गांव में Lily नाम की एक युवा लड़की रहती थी। जन्म के समय से ही Lily प्यार और गर्मजोशी से घिरी हुई थी। उसका परिवार, जो अपनी दयालुता के लिए पूरे गांव में जाना जाता था, की एक अनोखी परंपरा थी। वे इच्छाधारी थे। परिवार के प्रत्येक सदस्य में इच्छाएं पूरी करने की असाधारण क्षमता थी, चाहे वह कितनी भी बड़ी या छोटी क्यों न हो। जैसे जैसे Lily बड़ी होती गई, उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि उसका परिवार उनके उपहार से क्या चमत्कार कर सकता है। यदि वह बादल वाले दिन में इंद्रधनुष चाहती थी या सर्दियों के दौरान खिले हुए फूलों का मैदान चाहती थी, तो उसके परिवार ने अपनी कलाइयों के झटके और जादू की बौछार से इसे पूरा कर दिया। कुछ समय बाद Lily को Ethan नाम के एक युवक से प्यार हो गया, जिसका दिल उसकी तरह ही शुद्ध था। वे एक साथ यात्रा पर निकले और जल्द ही उन्होंने शादी कर ली। सबसे पहले उनका जीवन एक परी कथा के सच होने जैसा था। उन्होंने तारों के नीचे नृत्य किया, हवा के साथ हंसे और चांद से रहस्य फुसफुसाए। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, एक छाया उनके स्वर्ग में घुस आई। Ethan के बचपन के दोस्त Marcus और उसकी पत्नी Violet ने Ethan के मन में संदेह और कलह के बीज बोने शुरू कर दिए। वे Lily और Ethan द्वारा साझा की गई खुशियों से ईर्ष्या करते थे। उनका अपना जीवन कड़वाहट और नाराजगी से भरा हुआ था। Marcus और Violet के जहरीले प्रभाव से प्रेरित होकर Ethan का आचरण बदल गया। वह गुस्सैल और चिड़चिड़ा हो गया। उसकी मुस्कुराहट की जगह खीझ ने ले ली। Lily, जो हमेशा आशावादी थी, ने समझने की कोशिश की, यह विश्वास करते हुए कि प्यार सब कुछ जीत सकता है। हालांकि एक दुर्भाग्यपूर्ण दिन सब कुछ बदल गया। Marcus की जहरीली फुसफुसाहट से क्रोधित होकर Ethan ने Lily पर प्रहार किया, जिससे वह भय और अविश्वास से कांपने लगी। Ethan की मानसिक यातना जारी रहने के कारण उनके घर के भीतर एक तूफान चल रहा था। उनके प्यार के एक समय के जीवंत रंग फीके पड़ गए। दिल टूटा हुआ और अपने बच्चे के साथ गर्भवती Lily ने खुद को एक चौराहे पर पाया। क्या उसे इस उम्मीद में दर्द सहना जारी रखना चाहिए कि Ethan उसके पास वापस आने का रास्ता खोज लेगा? या क्या उसे अपने एक बार परिपूर्ण जीवन की जंजीरों से मुक्त होकर कहीं और शरण लेनी चाहिए? अपनी निराशा की गहराई में Lily ने मार्गदर्शन के लिए अपने परिवार की ओर रुख किया।
अपनी आंखों में आंसू के साथ उन्होंने उसे गले लगा लिया और उसे सभी की सबसे महत्वपूर्ण इच्छा, खुशी की इच्छा, की याद दिलाई। उनके अटूट समर्थन से Lily को Ethan का सामना करने और उस सम्मान और प्यार की मांग करने की ताकत मिली जिसकी वह हकदार थी। हालांकि आगे की यात्रा अनिश्चितताओं से भरी थी, Lily ने अपनी खुशी को पुनः प्राप्त करने की दिशा में पहला कदम उठाया, यह जानते हुए कि अपने परिवार के प्यार और अपनी आत्मा के लचीलेपन के साथ वह अपने रास्ते में आने वाले किसी भी तूफान का सामना कर सकती है। और जैसे ही सूरज क्षितिज पर डूबा, गांव पर गर्म चमक बिखेर रहा था, Lily का दिल आशा से कांप उठा, क्योंकि वह जानती थी कि अंधेरी रातों में भी हमेशा रोशनी की एक किरण उसके घर का मार्गदर्शन करने के लिए इंतजार कर रही थी।